शेहर से लेकर गाउत अक्रविवार को श्रद्धा और भक्ती के साथ अनन्द चतुरदर्शी पर्वधूमधान से मनाया गया महिलाओं और पुरिशों ने विदिवत रूप से भगवान अनन्द की पूजा आरचना की घरो और विबिन मंदिरों में भक्तों ने अनन्द चतुरदर्शी का अवरत किया भादरपद मास के शुकल पक्ष की चतुरदर्शी को अनन्द चतुरदर्शी पर कहा जाता है इस दोरान खीरा धागा और रेशम के बने चौदर गाठ वाले अनन्द दूद अलग अलग तरह के पकवान फलों के प्रसासे भगवान को नौवेद अर्पित किया दूद दही शकर घी मद हल्दी चून मिलाकर पंचामरत बनाया गया कथा सुनने के बाद भगतों ने खीरा और अनन्द भगवान को लेकर पंचामरत में मन्थन किया पारू के जैमल डुमरी के रहने वाले पंडे श्रीकान चौवेनी पूजा के अंत में भगतों से कहा कि कती मत इच्छी छीर समुंदर अनन्त भगवान मिललन्त माथा चड़ाओ इस दौरान कथा सुनने के बाद भगतों ने श्रधा पूर्वकारती की इस दौरार के बाद श्रीकान चौशान जैमल जैमल कार्शान का रहना सुक्रशाम पतिगरे आवे काष्पर मिल ट्रू पन्त आन का ओं जरे जगदी श्रधरी मां तू प्तातु मैर्मे ओंल रए तुम्हा पूरने परे माध्मा तुम्हा एंताये आदी ओसामी तुम्हा एंताये आडिए पारवर्म परमेश्वर तुम्ह सब के स्वामी उंदे यदे भी सरी तुम्ह करूना के सागर तुम्ह पारने करता उसानी कुम्ह पारने करता में मुट घलता में स्यवत तुम्ह स्वामी कि पारो बरता हो गर्द घगजी स्वाणी कुम्हो ए क्यारो जरी सब के स्वामी उस्वामी सब के स्वामी करता किसे भी दिमी नहुदा यहामें, किसे भी दिमी नहुदा यहामें, तुम को मैं कुम सीर्यों जै जगरी सभरी में.